अस्सलाम वालेकुम। Hi friends, welcome to my channel Sahana's Multi Cuisine Food. आज आप सभी के साथ एक Yemeni recipe share करूंगी। येमेनी में इसे Salata Hara कहते हैं। गल्फ़ में चटनी बहुत फेमस है। गल्फ़ में एक स्पेशल राइस बनती है Mandi, उसी के साथ इस चटनी को सर्व करते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में और इस चटनी को बनाना भी बहुत ही ईजी है। फाइव मिनट्स में चटनी बनकर तैयार हो जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो Yemeni Chutney बनाने के लिए हमें क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत है, चलिए देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने धनिया पत्ता लिया है आधा कप, तीन हरी मिर्च लिया है। आप आपके अपना टेस्ट के अकॉर्डिंग ज़्यादा या कम कर सकते हैं हरी मिर्च को। दस से बड़ा लहसुन लिया है, लेमन स्लाइस लिया है, पाँच मीडियम साइज़ का टमाटर लिया है, नमक लिया है स्वाद अनुसार और वन टीस्पून साबुत ज़ीरा लिया है। नमक दो टाइप का यूज़ करूँगी, रॉक सॉल्ट भी यूज़ करूँगी। तो सबसे पहले एक मिक्सर जार में सारे इंग्रेडिएंट्स को रख देंगे। तो एक बार में नहीं होगा, दो बार में मैं ग्राइंड करूँगी। तो अभी मिक्सर जार को बंद करके ब्लेंड कर लेते हैं। तो देखिए हो गया है। अभी इसे बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। और इस चटनी को एकदम पेस्ट नहीं करना है, थोड़ा दरदरा सा रखना है, जैसा आप वीडियो में देख रहे हो। बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि चटनी का टेक्सचर इसी तरह होता है। तो इसे भी ब्लेंड कर लेते हैं। तो चलिए इसे भी बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो healthy and tasty fresh tomato chutney या Yemeni Chutney हमारा रेडी है। तो चलिए इसे सर्व करके दिखाते हैं। ये चटनी बहुत ही क्विक बन जाता है और बहुत ही हेल्दी भी है और टेस्टी भी है। आप इस चटनी को Biryani के साथ या फिर तहरी के साथ सर्व कर सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। मैं जब भी Biryani बनाती हूँ तो इस चटनी को भी मुझे बनानी पड़ती है क्योंकि मेरे घर में सभी को पसंद है और Biryani के साथ तो सभी को चाहिए। तो प्लीज़ इस चटनी को एक बार ज़रूर ट्राई करें, इंशाल्लाह आप सभी को बहुत पसंद आएगा। अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, सबके साथ share ज़रूर करें और प्लीज़ मेरी चैनल को subscribe करना ना भूलें। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।